आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमारा प्रश्न है कि किस हैलोजन यौगिक को अभिकर्मकों की तरह बनाया जाता है, ठीक है, जिसका सत्रह परमाणु क्रमांक है और नाम, सूत्र और इसके दो उपयोग भी लिखिए। तो दोस्तों, हमें सबसे पहले जानना पड़ेगा कि हमारे जो अग्निशामक यंत्र में कौन से हैलोजन तत्व के द्वारा बनाया जाता है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं यहाँ पर इसका रासायनिक सूत्र लिख लेता हूँ, ठीक है, रासायनिक सूत्र, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर हमें प्रश्न में दिया गया है कि वो कौन सा है दोस्तों, वो हमारे सत्रहवें समूह का है। तो दोस्तों हमारे जो सत्रहवें समूह के तत्व होते हैं, सत्रहवें समूह के तत्व वो कौन से होते हैं हमारे, वो दोस्तों हमारे होते हैं हैलोजन के तत्व, ठीक है दोस्तों। तो जो दोस्तों हमारे हैलोजन के तत्व होते हैं वो कौन से हमारे, वो हमारे फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ठीक है। तो ये सारे तत्व जो होते हैं दोस्तों वो हमारे हैलोजन के तत्व होते हैं। तो दोस्तों हम जो अग्निशामक की तरह उपयोग करते हैं, तो दोस्तों हम जानते हैं कि हम अग्निशामक पे कौन सी गैस यूज करते हैं, वो करते हैं दोस्तों हम CO2 या फिर कार्बन टेट्राक्लोराइड। तो सबसे पहले दोस्तों हम इसमें रासायनिक अभिक्रिया देख लेते हैं कि हम किस तरह से जो है वो हमारे कार्बन टेट्राक्लोराइड बनाते हैं, ठीक है दोस्तों। तो जो हमारी अभिक्रिया होती है दोस्तों, ठीक है, उसमें जब हमारा कार्बन टेट्राक्लोराइड बनता है दोस्तों, तो उसमें हमें कौन से हैलोजन तत्व की जरूरत होती है वो हम देखते हैं। तो दोस्तों हम जानते हैं कि जब हमारा मीथेन होता है उसकी अभिक्रिया दोस्तों हम किससे कराते हैं, इस फोर मॉलिक्यूल ऑफ क्लोरीन से जब हम इसकी अभिक्रिया कराते हैं तो जो हमारा बनने वाला उत्पाद है दोस्तों वो हमें क्या प्राप्त होता है, वो हमें प्राप्त होता है सी सी एल फोर। और इसे ही हम क्या कहते हैं दोस्तों, इसे ही हम कार्बन टेट्रा क्लोराइड कहते हैं दोस्तों, ठीक है, क्योंकि ये हमारा बना किससे, ये हमारा क्लोरीन से बना है, जो कि कौन सा है, हमारा हैलोजन तत्व होते हैं दोस्तों, ठीक है। तो ये हमारा होता है कार्बन टेट्रा क्लोराइड, ठीक है। और दोस्तों साथ में हमें क्या प्राप्त होता है, और साथ में हमें जो प्राप्त होते हैं वो प्राप्त होते हैं कि एच सी एल, जो कि होता है हमारा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ठीक है दोस्तों। तो ये होता है हमारा अम्ल। तो दोस्तों हमने देखा कि हमारी जब अभिक्रिया पूरी तरह से संपन्न हुई, जहां पर जब मीथेन से हमारी अभिक्रिया होगी जो कि क्लोरीन से, तो हमें क्या प्राप्त हुआ, कार्बन टेट्राक्लोराइड, और साथ में हमें फोर एच सी एल जो कि हमारा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है दोस्तों। दोस्तों हमें यही पूछा गया था प्रश्न में कि हैलोजन के जो यौगिक होते हैं वो किसकी मदद से हम अग्निशामक यंत्र, अग्निशामक को बना के जो वो ईंधन होते हैं वो बनाए जाते हैं, जो कि वर्ग सत्रह के तत्व होते हैं। तो दोस्तों हमारा जो वर्ग सत्रह के तत्व जो क्लोरीन होता है, जब इसकी अभिक्रिया हम मीथेन से कराते हैं तो हमारा क्या बनता है, कार्बन टेट्राक्लोराइड, ठीक है। और इसे ही दोस्तों हम किसमें यूज करते हैं, इसे ही हम अग्निशामक के रूप में यूज करते हैं, ठीक है। अब दोस्तों हमें इसका नाम बताना है और इसके सूत्र बताने हैं, ठीक है। तो दोस्तों हमारा जो इसका नाम हो जाएगा वो हम इसकी चर्चा कर लेते हैं कि हमारा जो होता है नाम वो क्या होता है हमारा, ये होता है हमारा दोस्तों कार्बन टेट्रा क्लोराइड ठीक है दोस्तों, ये होता है हमारा कार्बन टेट्राक्लोराइड, जिसमें हमारा क्लोरीन जो है वो हैलोजन तत्व के रूप में मौजूद होते हैं। ठीक है, अब दोस्तों अगर मैं इसकी संरचना की बात करूं तो हमारी जो संरचना बनेगी वो कार्बन टेट्राक्लोराइड की इस तरह से बनेगी, जहां पर हमारे कार्बन के परमाणु होते हैं और साथ में हमारे कौन से होते हैं दोस्तों, क्लोरीन के परमाणु इस तरह से चारों ओर कार्बन से घिरे हुए होते हैं। ठीक है, तो ये दोस्तों हमारी क्या हो गई, ये दोस्तों हमारी कार्बन टेट्राक्लोराइड की अभिष्ट संरचना हो गई। ठीक है, अब दोस्तों हमें और प्रश्न में क्या पूछा गया है, हमें दोस्तों इस प्रश्न में इसका सूत्र और संरचना भी बता दी है। अब दोस्तों हमें इसको उपयोग बताने हैं कि इसका उपयोग हम कहाँ कहाँ पे करते हैं। तो दोस्तों हमारा जो सबसे पहला उपयोग होता है जो कि हमारा कार्बन टेट्राक्लोराइड का, वो कहाँ होता है, वो दोस्तों हमारे अग्निशामक में होता है। ठीक है, अग्निशामक में कार्बन टेट्राक्लोराइड का उपयोग करते हैं। ठीक है, कार्बन टेट्राक्लोराइड का उपयोग करते हैं। दोस्तों हम जानते हैं कि हमारे पास जो होते हैं औद्योगिक या फिर घरेलू जो होते हैं, जो कि हम इसे फायर एक्सटेंशन भी कहते हैं, ठीक है, जो हमारे फायर एक्सटेंशन होते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर हम क्या करते हैं, हम जो फ्यूल के तौर पे हम क्या यूज करते हैं, हम दोस्तों उसमें ईंधन के तौर पे सी सी एल फोर या फिर सी ओ टू का उपयोग करते हैं। ठीक है, तो जो हमारा हैलोजन यौगिक होता है वो हमारा क्लोरीन होता है, तो हम इसको, इसका उपयोग अग्निशामक के रूप में करते हैं। साथ में दोस्तों हम जो हमारा सी सी एल फोर होता है इसका उपयोग हम घरेलू, घरेलू सफाई में, ठीक है, घरेलू सफाई में इसका उपयोग करते हैं। ठीक है, जो कि हमारा क्या होता है दोस्तों, जो कि हमारा क्लीनिंग एजेंट भी कहलाता है। ठीक है, तो घरों में जो भी हमारी सफाई के लिए अगर इसका उपयोग किया जाता है, जो कि हमारी जो भी हमारे जो कंपो, कंपोनेंट बने बनाए जाते हैं जो कि सफाई में उपयोग किए जाते हैं, जो कि होते हैं फर्नीचर, इन सभी में जो चमक लाई जाती है दोस्तों वो हम सी सी एल फोर के, सी सी एल फोर के उपयोग के दौरान ही हम हमारी जो फर्नीचर होती फर्नीचर होते हैं, फर्श होते हैं, उन सभी में घरों की सफाई के लिए हम सी सी एल फोर का उपयोग करते हैं। तो दोस्तों हमें प्रश्न में यही पूछा गया था कि इसके नाम, सूत्र और इसकी संरचना और दो दो उपयोग बताइए जो कि हमें अग्निशामक के तौर पर यूज करते हैं। तो दोस्तों वो जो होता है हमारा क्लोरीन का एजेंट होता है, जो कि हमारा होता है कार्बन टेट्राक्लोराइड, और इसे ही दोस्तों हम अग्निशामक के रूप में उपयोग करते हैं और साथ में हम इसे घरेलू सफाई के रूप में उपयोग करते हैं। और दोस्तों इसकी जो संरचना बनती है वो कुछ इस तरह से बनती है जिसे हम कार्बन टेट्राक्लोराइड कहते हैं। और यही दोस्तों हमारे प्रश्न का उत्तर है। आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये प्रश्न समझ आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।